ओम शांति। आज 8 जुलाई 2024 है और आज की मुरली में बाबा ने हमें शिक्षा को अंडरलाइन कराया है कि जैसे बाबा अपकारियों पर भी उपकार करते हैं, बाबा को ये दृष्टि पक्की है कि सब मेरे बच्चे हैं, ऐसे हमें भी बाप समान अपकारियों पर उपकार करना है, ये दृष्टि पक्की करनी है कि सब मेरे आत्मा भाई हैं। तो बाबा के इस मास के Avyakt Ishare भी परोपकारी बनने के हैं। तो आइए सुनते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. कोई कैसी भी आत्मा संपर्क में आए, चाहे सतोगुणी चाहे तमोगुणी, सभी के प्रति शुभ चिंतक अर्थात अपकारी के ऊपर भी उपकार करने वाले। कभी किसी आत्मा के प्रति घृणा दृष्टि नहीं, क्योंकि जानते हैं कि यह अज्ञान के वशीभूत हैं, अर्थात बेसमझ बच्चा है। बेसमझ बच्चे के कोई भी कर्म पर घृणा नहीं होती है और ही बच्चे के ऊपर रहम व स्नेह आएगा। आज के इस Avyakt Ishare से हम ये स्वमान ले सकते हैं कि मैं पूर्वज आत्मा हूँ। जैसे पूर्वज होते हैं वो अपने से छोटे जब घर में देखते हैं कोई भी बेसमझी का काम करते हैं तो उनको शिक्षा देते हैं, सावधानी देते हैं, प्यार से उन्हें समझाते हैं, उनकी गलतियों को मन और चित्त पर नहीं रखते। कोई गलती करने वाला उनको अपकारी नहीं लगता। हम दूसरों को देख करके समझते हैं कि ये अपकार कर रहे हैं, क्योंकि हम उनकी उस छोटी सी गलती को अपने चित्त पर ले लेते हैं। लेकिन हमें तो ज्ञान है कि इस समय संसार में क्या चल रहा है। सभी तमोगुणी आत्माएं हैं, सतोगुणी अभी कोई बना नहीं है, यहाँ तक कि हम भी नहीं बने हैं। तो सतगुण तो हमको स्थापित करना है। जिस आत्मा के अंदर तमोगुण दिख रहा है उससे घृणा करना नहीं, उसे अपकारी लेबल करना नहीं, लेकिन वही मेरे सेवा का क्षेत्र है, उसी को परिवर्तन करना मेरा कर्तव्य है, उन्हीं को क्षमा करना मुझ पूर्वज आत्मा की महानता है। तो ये उपकार भी नहीं कहा जाएगा, परिवार के अंदर उपकार नहीं करते, लेकिन एक दूसरे को साथ लेकर के उसकी गलती को भी अपने अंदर समाते हुए हम चलते हैं। तो पूर्वज आत्मा बनकर के जब हम इस दृष्टि से सबको देखेंगे कि ऐसी आत्माओं को परिवर्तन करना ही तो मेरा कर्तव्य है, यही कार्य तो बाबा करने आए हैं, बीड़ी को बनाने वाला तभी तो उनको कहा जाता है। सतयुग में क्यों नहीं आते, सतयुग में हमें क्यों नहीं सिखाते राजयोग, क्योंकि वहाँ पे किसी को आवश्यकता ही नहीं।
तो ऐसी आत्माएं ही इस समय पर आवश्यकता वाली आत्माएं हैं, उनसे घृणा नहीं, उन्हें तो हमें पूर्वज बनकर स्नेह देना है, सहयोग देना है, इस स्नेह से ही उनको परिवर्तन करना है। ओम शांति।